वेलकम टो गोपाल स्टेडी पॉइंट दोस्तो आप सभी का आपके अपनी चैनल गोपाल स्टेडी पॉइंट में हर्दिक स्वागत है दोस्तो आज हम इस वीडियो में लेकर आये हैं साया का द्यावक भरती परिक्षा जो कि 6 जनवरी 2019 को संपन हुई है उसकी आंसर की और द जी एस जी के और आपका जो जीवन कोसल स्क्षिन कोशल के बिशह में इन सभी के कोश्ण के विशह में उनके आंसर बताएंगे और दोस्तो इससे पहले मैंने दो वीडियो लेडी अपलोड कर चुका हूं जिसमें मैंने मैथेमेटिक्स को फुल एक्सप्वाइशन के सात मे आंसर दिया है और दूसरी वीडियो में मैंने कंप्यूटर रिजनिंग और हिंदी अंग्रेजी और संस्कत के आंसर बताए हैं तो आप उन सभी को उस वीडियो को देखकर आप अपने आंसर को चेक कर सकते हैं और दोस्तो उसका लिंक मैंने यहां पर एक जो आई का बटन करेंगे तो वहां से आपका लिंक मिल जाएगा और दोस्तों वीडियो के लास्ट में उसको आप थमनेल पर भी चेक कर सकते हैं तो चले दोस्तों स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग आफ टाइम तो इसमें जैसा कि कोशन नंबर वन है लिया है दोस्तों यह मेरे आपके पास डी स्रीज नहीं है तो आप कोशन को मैच करके उसका अंसस को करेक्ट कर सकते हैं तो जैसा कि कोशन नंबर वन दिया है दोस्तों इसमें गैगने के अधिगम सोपान का सही करम है तो इसका जो राइट आंसर है वो अप्शन नंबर थार्ड है संप्रत अधिगम नियम धिगम और समश्य समधान स्रिजज नात्मक्र समश्य समधान की व्यवास्था है जिसमें व्यक्ति समश्य पर ध्यान नहीं देता है तो दोस्तो इसको अनू वादन भोलते हैं नेक्स्ट राष्टे आस्ति विकलांग संस्थान कहां पर इस्सित है तो यह कोलकाता में इस्सित है नेक्स्ट खाने का नमक इससे बनता है तो दोस्तो यह मजबूत अमल और मजबूत चार से बनता है नेक्स दोस्तो यदि किसी पिंडे की गती जूरजा अपने प्रारंबिक मान का चार गुना हो जाए तो तब नया सम्वेग होगा तो दोस्तो ये सम्वेग का मान भी क्या होगा प्रारंबिक मान का चार गुना ही होगा तो इस तरह से हमने इसमें question को solve करके भी देखा था तो दोस्तो इसमें question का जो answer है वो problem का चार गुणा ही आता है next द्वेनी तरंगों की जो प्रकरती होती है वो अनुदैर्द होती है और next देखते हैं एक micron जो होता है वो 10 to the power minus 6 meter के बराबर होता है next question देखेंगे वातावर्ण का वह चेतर जिसमें ओजोन प्रत उपस्तित रहती है कहलाता है तो दोस्तो इसका जो right answer होगा option number 4 option number 4 में है हमारा stratosphere जिसको समताप्य मंडल कहते हैं next question देखेंगे next question है स्वांस शिद्र का उप्योग स्वांस के लिए किसके द्वारा किया जाता है तो ये इसका right answer है option number 3 कैच्वे के द्वारा next question दिया है सरल रेखा पर गतिशील किसी कंड की जो इस्तिती है एक समय के साथ संबंद x is equal to 6 t square minus 5 t के अंसवार बदलती है तो x meter में है t second में है तो कंड का प्रारंबिक वेग होगा तो इसका answer आएगा 6 meter per second next question देखेंगे दोस्तों किसी किस की कमी से रतोंदी रोग होता है बहुत आसान question है vitamin A की कमी से next question 4.4 g co2 का NTP का आयतन होगा तो ये NTP में जो आयतन होगा तो 2.24 लीटर होगा next question इन में सबसे कमजोर शींड बल कौन सा है तो ये हुता है गृत्त आकरशन बल रठारे की जो थीम थी वो प्लास्टिक परदूशन को कम करो थी और ग्लोबल हैपिनेस इंडेक्स जी एचाई दोजार रठारे का अमसार भारत का विश्व में कौन सा स्थान था तो 133 वा स्थान था नात पंत नामक संप्रदाय के प्रवरतक कौन थे तो मतेशन नात थे next निमलिकित में से कौन सा करनाटा का लोक निर्थ है तो ये यक्षगान नेक्स काचीपुरम में कलास मंदिर शिव मंदिर जो की शिव मंदिर है कि भीत्री दिवार उपर रंगों के मूर्तिया बनाई गई है किस ने बनवाई थी यो नर्सिंग वर्मन टू ने बनवाई थी नेक्स देखेंगे मुर्जापूर परशिद है तो ये कजरी के लिए परशिद है नेक्स कोशन निमलिकित में से किस राजी में भारत का सोवा एरपोर्ट इस्तित है तो दोस्तों सिक्किम में है केंडरी गलास एम सेरेमिक अनुशनधान संस्थान इस्तित है तो ये दोस्त बारती पुरुसकार किसे परदान किया गया तो वो डॉक्टर रमीश चंद शहागो नेक्स कुशन निमलिकित में से किस छेतर में नोबल पुरुसकार 2008 की गोषना नहीं की गई तो दोस्तो अब की बार साहित के छेतर में गोषना नहीं की गई थी नेक्स यूएस ओपन टैनिस टूर्णामेंट 2018 महीला एककल की विजेता थी तो ये नाओमी ओशाका नेक्स कोशन देखेंगे नेक्स कोशन है दोस्तो 65 वे राष्टे फिल्म पुरुषकारो में वस 2017 के लिए सबसेट फीचर फिल्म का जो पुरुषकार जीता तो वो थी दोस्तो विलेज रोग स्टार्स ने नेक्स कोशन दिसंबर 2018 में जलवाईयू परिवर्तन पर अंतर राष्टे संबिलन कहां योजित किया गया तो ये किया गया था दोस्तो कैटो विस पोलेंड में नेक्स कोशन निमलिकित देशों में से किस میں प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी ने 11 मई 2018 को रामायण सरकिट की सुरुवात की थी तो दोस्तो इन नेПाल में की थी नेक्स कोशन भारत का सेक्स पिर किसी कहा जाता है बहुत ही सरल कोशन पूछा था दोस्तो तो ये काली दास को कुम्ब मेले को युनेक्सको की अमूर्थ सांस्कृतिक धरवर सूची में कब सामिल किया गया तो 2017 में कथक अली किस राजजगा सास्त्री अन्रत है तो दोस्तो एक किरल का है सोरब चोधरी का संबन की स्केल से है तो दोस्तो निशान बाजी से और नेक्स कोशन स्टैच्व आफ यूनिटी की जो उचाई है वो कितनी है वो 120 मीटर है नेक्स कोशन भारत में पहली इंजिनरित रेल को सामिल किया गया है नेक्स्ट नब्यवे आउसकर 2018 की सब्सक्रेश्ट फिल्म है तो दोस्तो दसेफ वोटर नेक्स कोशन मानव विकास उचकांग 2018 में भारत का जो अस्थान है वह 130 अस्थान है नेक्स कोशन दा एकसिडेंटल प्राइम मिनिस्टर पुस्तक के जो लेखक ह वो है दोस्तो संजेब बारू और दोस्तो नेक्स है एकजाम वोरियस पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है तो दोस्तो वो हमारे मानव प्रधान मंतरी नरेंदर मोदीजी द्वारा लिखी गई है नेक्स कोशन मिल्क मैन उपन्यास की लेखका है तो एना बर्न्स अभी अभी प्रेणा के मूल प्रवर्ती सिधान के प्रतिपादक हैं तो दोस्तो मैक डूगल एंड नेक्स कोशन देखेंगे दोस्तो इसमें हम तो दोस्तो नेक्स कोशन है 66 सानुभूती कोशल में व्यक्ति क्या करता है दोस्तों की परिशानियों को समझता है नेक्स कोशन पु एक्ट किस वर्स में प्रभावी हुआ ? तो दोस्तो, सिख्या का अधिकार अधिनियम जिसको 8 एक्ट किस वर्स प्रभावी हुआ ? तो यह हुआ था दोस्तो 2009 में नेक्स कोशन, वह मुल्ले जुमानों इच्छाओं की तुष्टी करे यह विचार दिया गया तो ये अर्बन की दौरा दिया गया नेक्स कॉशन है निम्लिकित में से कौन सा एक समाजिक प्रेरख है तो दोस्तो ये है दोस्तो आत्म गोराव नेक्स कॉशन देखेंगे अलग ढंग से कार्य करने तदा नई तरीकों का इस्तमाल करने की योगता कहलाती है तो दोस्तो ये योगता कलाती है स्रजिनात मक्ता नेक्स वेवसाइक निर्देशन का प्रियोग सर पर्थम किस ने किया तो ये किया था दोस्तो पार्शन्स ने नेक्स कॉशन एन सी आर्टी ने सेक्सिक संदर में निमिलिकित मुल्यों में से किसको स्विकार किया है तो ये किया है दोस्तो सभी को प्रोब सभी सफाई सचाई स्रम और समानता और सभी को तो इसका 4 option सही है option number 4 नेक्स देखेंगे भारतिय राष्ट्य कांग्रेस के पर्थम मुस्लिम अध्यक्स कौन थे तो ये थे दोस्तो बदरूदीन तयव जी नेक्स कौशन साइमन कमिशन के वुरुद परदसन में लाठी चार्ज में लगी चोटो से किस नेता की मुरत्य हुई थी तो ये लाला लाजपत राई की मुरत्य हो गई थी नेक्स कौशन देखेंगे दोस्तो लोक सबाद वारा पारित धन विदेक को राजज सबाव विचार मिमर्स करने के लिए अधिक्तम कितने दिनों तक रख सकती है तो दोस्तो 14 दिनों तक प्राय दीप भारत का सबसे दक्षिन बिंदू कन्या कुमारी इस्तित है तो ये है भूमद रेखा के उत्तर में नेक्स कोशन देखेंगे निमलिकित समुद्री धाराओं में से कौन सी अटलांटिक महसागर की धारा नहीं है तो ये है दोस्तो ऑप्शन वन अंगुल हास धारा नेक्स कोशन नाथुला दर्रा भारत के किस राजज में इस्तित है तो ये सिक्किम राजज में इस्तित है न तो दोस्तो इसमें एस्थाई वर्ड नहीं दिया है तो डक्टर सचीदानन सिन्ना को नहीं बोल सकते हैं तो इसके जो राइट अंसर बनता है वो डक्टर राजेंदर परशाद बनता है काकोरी सडियंदर केस किस वर्ष हुआ था तो यह हुआ था 1925 में नेक्स कॉशन देखे केवल कक्षा तक सिमित रहने वाली परक्रिया है नेक्स कॉशन है प्रात्विक विजयाले में मिड़े मील कारिकरम परारंब करने का जो परमुकारण है वो है दोस्तों नमंकान संख्या बढ़ाना नेक्स कॉशन उद्धिपन अनुकरिया सिधानत का जो परतिबादन किस न प्रश्थावना कोशल का जो मुख्य गटक क्या है तो यह उता है पूर उग्यान नेक्स वोशन है दोस्तों एन सी आर्टी द्वारा राष्ट पार्टे चरिया की रूप रेका कप्रसुत की गई तो 2005 में जो विद्यारतियों को उप्युक्त सिक्षों को दुवारा समुचित सिक्षा प्राफ्ट करने के योग बनाता है जिसमें वे उपलब्द अधिक संसाद्रों का उप्योग करके परसिक्षन में सर्वत्तम प्राफ्ट करने में समर्थ हो सके यह परिवासा दी थी तो दोस्तों ये दिव्यांग जन्ब की सिक्शा के लिए नेक्स विकास आत्मक दिशा का नियम समलिद करता है तो दोस्तों ये मस्तका धो मुकी नियम को निकट से दूर का नियम दोनुऊ एक और दो दोनों सही है नेक्स कोशन देखेंगे दोस्तों इसमें मारगेट मीड के अनुसार व्यत्तिक भिंताओं के लिए सरवादिक मेत्मून कारक है तो मनोवग्यनिक कारक नेक्स कोशन ब्रेल लीपी के जनक है तो लूई ब्रेल आच्छा कोशन था दोस्तों नेक्स कुशन है प्राचीन अनुबंदन का सिद्धान किस ने दिया तो पाउलाउ जी ने दिया था, नेक्स कुशन देखेंगे, हेरेडिटरी जीनियस नामक पुस्तक किस के दोरा लिखी गई थी, तो ये गोल्डन के दोरा, नेक्स कुशन इम्लिकित में से कौन सा कारख बा कालग की विकास को परभावित करते हैं तो दोस्तो इस तरह से हमने रेस्ट तोपिक्स के सभी जो कोशन्स थे उनके आंसर को कंप्लीट किया है इस वीडियो में और दोस्तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और जादे से जादे दोस्तों में शे करना है जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करता हूं तो उसकी सूचना आपके पास पहुचेगी सबसे पहले वह भी बिना किसी सर्च के और दोस्तों इस चैनल से चुड़ना एकदाम फ्री ओफ कोस्ट होता है और इस चैनल से आप ज्यादे से ज्यादे जुड़ी है क्योंक करें एक्जाम है रिलेटेडिट टू टीचिंग आपको यहाँ पर धेर हो सारी वीडियो आपको उपलब्द कराई जाएगी और तो चले हैं न almonday ना कि वीडियो के साथ में नेक्स्तन नहीं टॉपिक के साथ में नेक्स्टन हुचास नहीं मगल में हो शुभड हो और झाल झाल